सभी को नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि इस साल कट ऑफ कितनी जाने वाली है। वैसे ये आकलन हमेशा एक्सपेक्टेड ही होता है, क्योंकि डिपेंड करता है ये किस प्रकार के, मतलब जैसे सी सी का पेपर कैसे गया है, आ, लेकिन एक आकलन निकल सकता है कि कट ऑफ इतनी जा सकती है। और ये मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि आज जो एग्जाम दे के आए हैं स्टूडेंट काफ़ी डाउट में रहते हैं कि हमारा इतना स्कोर बनेगा नहीं बनेगा। दोस्तों, मैं अपने चार बार प्री पास करने के अनुभव से बता सकता हूँ कि आपको अपने डाउट को दूर करना है तो मतलब एक अच्छे आंसर किसी मिलाइए और आपका स्कोर मतलब जैसे जनरल में 90 प्लस जा रहा है या 85 प्लस भी जा रहा है तो आप तुरंत अपनी मेंस की तैयारी में लग जाए। और ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि आप जब तक प्री का रिजल्ट आता है तब तक अपने 20-25 दिन खराब ना करो। इसलिए इस बात को ध्यान में रखना कि आपका एक एवरेज स्कोर, मतलब मान के चलते हैं कि जनरल से बिलोंग करते हो आप, तो आपका 85 क्या प्लस जा रहा है तो आप अपनी मेंस की तैयारी शुरू कर दीजिए। मेरा तो यही कहना है, नहीं तो फिर ये 20 दिन पिछड़ जाते हो तो उसका नुकसान आपको फिर उठाना पड़ता है। चलिए फिर एक आकलन, जो मेरा आकलन है वो upsc की जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है उन पर आधारित है। जैसे हम एग्जाम्पल के लिए देखेंगे कि इस साल कितनी कट ऑफ रह सकती है, तो यही एक आकलन है। जैसे लास्ट ईयर आपने देखा होगा कि जनरल की कट ऑफ 92 की थी और ओबीसी की 89 की थी, ठीक है, ओबीसी की एटी एटी नाइन की थी, तो यही आकलन रहेगा। और ईडब्ल्यूएस की लास्ट ईयर थोड़ी कम रही थी, ठीक है, काफ़ी कह सकते हैं कम रही थी, लेकिन जो मेरा आकलन कहता है, अनुभव कहता है, ठीक है, उसके आधार पर मैंने यहाँ पे कट ऑफ ये एक बनाया है एक डेटा के आधार पर। और मेरा जो डाटा है वो आपने आप यहाँ देख सकते हो, जैसे 2020 की कट ऑफ है, 2020 की कट ऑफ में जनरल की कट ऑफ गई थी 92, ईडब्ल्यूएस की 77, ओबीसी की 89 है, S C S T seventy four और एस टी की 68, बाकी अन्य अन्य कट ऑफ है। तो इन पर आधारित ये आकलन है। जैसे 2019 का भी सेम आकलन देखने को मिल रहा मिल रहा था, लेकिन जैसे आज का जो पेपर है उसको देख के ये लगता है कि पेपर का लेवल टफ है, इसमें कोई शक नहीं है। जो ये लोग बोल रहे हैं कि मेरे तो सेवेंटी सही है, एट्टी सही है, बिल्कुल नाइन्टी सही है, तो ये सब फालतू बातें हैं, ऐसा नहीं होता। इसमें ये सिंपल सी बात ये है कि पेपर का लेवल टफ था। यदि मुझे पूछो, मेरे अनुभव को पूछो, तो मैं तो ये बताऊंगा कि ये पेपर का लेवल इस बार टफ था, लास्ट ईयर से भी टफ था। इस बार करंट अफेयर के क्वेश्चन वैसे है नहीं, सीधे सीधे क्वेश्चन नहीं है, अलग टाइप के स्टैटिक क्वेश्चन इस बार ज़्यादा पूछ लिए, साइंस एंड टेक के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से ये आकलन साफ साफ दिखा रहा है कि कट ऑफ कम ही रहने वाली है। कोई ये बोल देगा सौ कट ऑफ जाने वाली, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। कट ऑफ जनरल की भी मुझे तो ये लग रहा है कि एटी फाइव नाइन्टी के आसपास रहेगी, नाइन्टी के आसपास आप मान सकते हो। तो बार बार मैं ये बात बोलूँगा कि आप मतलब किसी भी कैटेगरी में आप, आप अपना आकलन कर सक, कर सकते हो और आपको तुरंत है ना क्या करना है, तुरंत मेंस के आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। तो एक बार हम देख लेते हैं, एक, एक आइडिया देख सकते हैं कि जनरल की नाइन्टी के आसपास जाने वाली है, ईडब्ल्यूएस की एटी एटी फाइव जा, जा सकती है, और ओबीसी की जो कट ऑफ है वो वही आप मान सकते हो कि जनरल से तीन नंबर कम रहती है, दो तीन नंबर कम रहती है। तो जनरल की नाइन्टी जाती है तो ओबी ओबीसी की आप एटी सेवन मान सकते हो, ठीक है। हाँ, आजकल ईडब्ल्यूएस की दस नंबर कम जा रही है। इस बार कितने ईडब्ल्यूएस के व्यक्ति एग्जाम में बैठे हैं उनका भी हमें हमारे पास कोई डाटा नहीं है, तो हो सकता है उस हिसाब से ऊपर नीचे हो जाए, ठीक है। इसके अलावा एस सी एस टी की आप जानते हो जनरल और ओबीसी से दस पंद्रह नंबर कम ही रहती है, तो इस, इसके आधार पर हम देख सकते हैं कि एस सी कट ऑफ जा सकती है। तो आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको क्या करना है कि यार सिंपल सी बात है कि आपके आपको डाउट में नहीं रहना है, आपको सीधी सी बात है कि एक दो दिन आराम करो, चलो आप एक दो दिन ब्रेक ले सकते हो और तुरंत प्रभाव से आप क्या करोगे, मेंस की एग्जाम में लग जाओगे। और मेंस की एग्जाम के लिए हम बहुत सारे वीडियो बनाएंगे। आप जानते हो कि मैंने भी तीन बार इंटरव्यू दिया, यानी तीन बार मेंस पास किया है, तो एक अच्छा खासा अनुभव है। जब चार मेंस मैंने दिए जिनमें मेरे तीन मेंस में इंटरव्यू कॉल हुआ है, तो आप जान सकते हो कि यार एक सामने वाला व्यक्ति आ, मतलब अपना एक अच्छा आंकलन बता सकता है। और यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताऊँगा कि यार मेरी मार्कशीट आप देखते हो तो आपको पता होगा कि मेरे ऐसे के ऐसे में स्कोर एक सौ सत्तावन आ चुका है, एथिक्स में मेरा एक सौ छब्बीस आ चुका है और जीएस फर्स्ट मेंस में भी एक सौ सोलह मेरा स्कोर आ चुका है। हालांकि ये अलग अलग एग्जाम में, जैसे दो हज़ार सोलह का ये एसए का है, ये दो हज़ार उन्नीस की एग्जाम का है, ये जीएस का दो हज़ार सोलह की एग्जाम का है, लेकिन आए हैं, मतलब मेंस के एग्जाम में आए हैं और मेरा माध्यम हिंदी है। तो मैंने क्या किया है, इनके जैसे एसे राइटिंग के और एथिक्स के फ्री के अंदर वीडियो बनाए और यूट्यूब पर अपलोड किया। आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देखना, आपको एसे और एथिक्स का यदि आप कोर्स देखते हो यहाँ पे, मुझे नहीं लगता आपको एक रुपया कहीं खर्च करने की आवश्यकता पड़ेगी। एक बार आप खुद बताना बाद में कि यार मैंने सही कहा था, ठीक है। और इनके जो नोट्स हैं वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिलेंगे। तो जो मेरा टेलीग्राम चैनल है उसका नाम है study IAS with Dharmendra jakhar. बहुत सारे लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक ओपन नहीं होता या काम नहीं करता, तो आप एक काम करना, टेलीग्राम में ये सर्च करना, आप तो सर्च करने से आपको मिल जाएगा study IAS with Dharmendra jakhar, ठीक है। और यूट्यूब अपना है ही इसी नाम से, study IAS with Dharmendra jakhar, जहाँ पे आपको क्या मिलेंगे, फ्री वाले वीडियो। और टेलीग्राम पर मैं क्या करता हूँ, जो मैं अभी आंसर राइटिंग करता हूँ, जैसे मुझे भी अपना नेक्स्ट अटैम्प्ट देना है, मैंने पहले सभी को बता रखा है कि दो हज़ार बाईस में मेरा अटैम्प्ट होगा, क्योंकि आप जानते हो कि काफ़ी लंबे समय के बाद में मैंने ब्रेक लिया था एक डेढ़ साल का, और अपना सब्जेक्ट ज्योग्राफी चार मेंस देने के बाद मैंने हिंदी साहित्य लिया, तो मैंने यहाँ पे कुछ बदलाव किया है। तो जो मैं आंसर राइटिंग करता हूँ और मेरी टेस्ट कॉपियाँ और बाकी अन्य मतलब नोट्स जो होते हैं डेली बेसिस पे जो बनाता हूँ, मैं यहीं शेयर करता हूँ। तो यदि आप हिंदी माध्यम से हो तो आपके लिए वर्तमान में ऐसा चैनल आपको फ्री में कहीं नहीं मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। आप खुद बताओगे कि हाँ यार मतलब इससे फ़ायदा मिलता है। तो आप निश्चित रूप से अपने टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल को ज्वाइन करना। और ये जो आंकलन था हमारा, मतलब आप देखना इसके आसपास रहने वाला एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी आंकलन को जुटला नहीं सकते, क्योंकि यार एक ट्रेंड रहता है, upsc का हमेशा एक ट्रेंड रहता है, उसी के हिसाब से होता है। लास्ट ईयर भी बहुत लोगों ने बताया कि कट ऑफ हंड्रेड से ऊपर जाएगी, लेकिन हमारा जो आंकलन था वो सेम ही था कि यार कट ऑफ तो है ना नीचे रहेगी, इतनी ज़्यादा जाने वाली नहीं है, क्योंकि पेपर का लेवल पता चलता है। अभी जैसे इस पेपर को मैं भी देता तो मैं भी ये कहता कि पचास क्वेश्चन सही करना बहुत मुश्किल होता है इस पेपर में, बहुत टफ पेपर है, ठीक है, तो कट ऑफ क्या जाएगी, सिंपल सी बात है। तो इसके अलावा मैंने अपने कई दोस्तों से और से भी इसके बारे में डिस्कशन किया, तो उनके आधार पर मैंने ये फिर एक लिस्ट बनाई थी कि यार कितनी कट ऑफ जा सकती है। ये इसका बनाने का केवल केवल और एक उद्देश्य है, क्या है कि आप अपनी पढ़ाई जारी रखो, आ, मतलब किसी के बहकाव में नहीं आना है, ठीक है। चाहे पाँच नंबर कम जोड़ लो, मैं तो ये बता रहा हूँ कि आप जनरल से हो एटी फाइव भी जोड़ लो, मैं तो बार बार बोल रहा हूँ पाँच नंबर कम ही आंकना आप, ठीक है। और डाउट में मत रहना, क्योंकि यार बीस दिन ये जब खराब होते हैं तो इसका खामियाजा कहाँ भुगतना पड़ता है मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, और पसंद आए यार तो लाइक शेयर जरूर करना, कमेंट करना। धन्यवाद।